इसके बाद मैं अमेरिका चला गया और वहाँ पे एक परफ्यूम एडवाइज़र का काम करने लगा। फिर एक यूनिवर्सिटी की तरफ से मुझे ऑफर आया और लंबे टाइम तक मैं बुक्स के बीच में काम करने लगा। तभी अचानक मुझे नर्वस ब्रेकडाउन हो गया, तो लगभग एक साल तक मैं हॉस्पिटल में ही रहा, जहाँ मैं इतना परेशान हो गया था कि बस वहाँ से निकलने के तरीके ढूंढता था। फिर वहाँ मैंने जैसे तैसे अपने एक डॉक्टर दोस्त की मदद से खुद को निकाला और वहाँ से रिलीज़ होने के बाद सीधा न्यू इंग्लैंड गया। मैंने वहाँ रहने का बंदोबस्त भी कर लिया था न्यू इंग्लैंड में। वहाँ पर परफ्यूम एडवर्टाइजिंग कंपनी में मेरा कोई दोस्त था मैक्कू, उससे मिलने जा रहा था। पता चला कि उनके घर में रहने के लिए जगह है तो मैं वहाँ पर एक किराएदार बन के रह सकता हूँ। लेकिन कमाल की बात यह थी कि उनके घर पर भी एक परफेक्ट एज की लड़की थी जो मुझे चाहिए थी। तो जब मैं न्यू इंग्लैंड गया तो मिस्टर मैक्कू से मिलने पर मुझे पता चला कि उनका घर तो आग में जल गया है। तो मिस्टर मैक्कू बोले कि तुम चिंता मत करो, हमारी एक और फैमिली फ्रेंड है, मैं उसका पता दे देता हूँ। उन लोगों को किसी किराएदार की ज़रूरत है। उस वक्त मैंने सोचा कि मुझे घर नहीं, मुझे वो चाहिए जो मैं यहाँ पर लेने आया हूँ। फिर मिस्टर मैक्कू के साथ ना चाहते हुए मुझे जाना पड़ा वो घर देखने के लिए। उस घर में घुसते ही एक ब्लैक मेड हमें अंदर लेके गई। कसम से उस घर में घुसते ही ना मुझे इतना डिस्गस्टिंग सा फील आया। क्यों? क्योंकि उस घर की प्रिंटिंग, फर्नीचर, बाकी सब चीज़ें बताती थी कि इस घर की मालकिन का टेस्ट कितना घटिया है। और इस घर की मालकिन का नाम था शार्लोट हीज। वो मुझे अपना घर दिखाने लगी। पूरा घर घूम घूम कर मुझे पक्का यकीन हो गया था कि ये औरत के इरादे मुझे लेकर ठीक नहीं है। इसे अगर जरा सा भी हिंट मिला तो ये मेरे गले पड़ जाएगी, घटिया औरत। देखो तो कौन बोल रहा है। मैं उस शार्लोट की तरफ बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं था और ना ही उसके घर में, जब तक वो मुझे अपने घर के गार्डन में नहीं ले गई। उस घर के गार्डन में जाते ही मैंने उसकी बेटी को देखा। इसका नाम था डोलोरस, जिसे वो Lolita कहकर बुलाती थी। सच कहता हूं, जब मैंने पहली बार Lolita को देखा तो इमीडिएटली मैं अपनी पैशनेट फीलिंग से भर गया। उसे देखकर मुझे ऐसा लगा जैसे मेरी एनाबिल, मेरे बचपन का प्यार लौट कर वापस फिर से जन्म लेकर आ गया हो इस दुनिया में। और उस वक्त मेरी आदत थी कि मैं अपनी सारी फीलिंग्स को एक डायरी में नोट करता था। तो Lolita के लिए भी जो भी दिल में फीलिंग्स आती थी मैं उस डायरी में लिख देता था। कोशिश करता था कि जितनी टफ हो सके उतनी टफ लैंग्वेज में लिखूं, मेरे अलावा कोई और उसे पढ़ ना सके। मैं उन लोगों के घर में रहने लगा सिर्फ Lolita के लिए, और कोशिश करता था कि कुछ टाइम मैं Lolita के साथ अकेले गुजार सकूं। और न जाने कैसी कैसी इमेजिनेशन ये करता रहता था Lolita के लिए।
फिर ये कहता है कि मुझे सबसे ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन तब होती थी जब उसकी माँ, ललिता की माँ शैलॉट, मुझे उससे दूर रखती थी, ताकि वो ललिता की माँ मेरे साथ ज़्यादा से ज़्यादा टाइम गुजार सके। साफ दिखता था कि औरत मेरे साथ अफेयर चलाना चाहती है। मैं ललिता के साथ ज़्यादा टाइम नहीं गुजार पाता था, लेकिन जितना भी टाइम उसके साथ गुजारता था कुछ कुछ इंटीमेट मोमेंट्स भी आते थे। जैसे ये बोलता है कि मैं उसे अपने नी पर बैठाता था, उसकी आंखों को किस करता था। तभी ललिता की बॉडी का डिस्क्रिप्शन भी देने लग जाता है, उसकी बॉडी की स्मेल के बारे में। ये बोलता है कि ललिता को देखकर लगता था जैसे वो भी मेरे इस सेक्सुअल इंटरेस्ट जो है उनको बढ़ावा दे रही है। उसकी माँ ने मुझे बताया कि ललिता कह रही थी कि आप उसके एक फेवरेट हॉलीवुड स्टार की तरह दिखते हो, लेकिन मुझे बहुत फ्रस्ट्रेशन हो रही थी कि ललिता के इतना करीब होने के बावजूद मैं अपने डिज़ायर्स को पूरा नहीं कर पा रहा था। इसके बाद इस फैमिली ने कहीं किसी दूसरी फैमिली के साथ पिकनिक जाने का प्लान बनाया किसी लेक साइड पर। फिर वो दूसरी फैमिली में किसी लड़की की तबीयत ख़राब हो गई जिसकी वजह से ये जा नहीं पाई। शैलोट ने संडे को चर्च जाने का प्लान बनाया इसके बाद में, लेकिन ललिता जाना नहीं चाहती थी और मैं तो जाने वाला नहीं था। तो उस वक्त ललिता की माँ ने ललिता को घर पर अकेला छोड़ दिया। उस वक्त मैं भी घर पर ही था। मैंने उस मोमेंट को एक अपॉर्चुनिटी की तरह देखा। उस दिन मैंने अपना ड्रेसिंग गाउन पहन रखा था, पजामा पहन रखा था। वो लिविंग रूम में बैठी थी, मैं उसके पास चला गया। एप्पल को लेकर मुझमें और ललिता में छीना झपटी होने लगी। फिर हम दोनों सोफ़ा पर गिर गए। फिर ललिता ने अपने पैरों को इसकी लैब तक फैला लिया और इसने इस पोजीशन का फ़ायदा उठाने की कोशिश की। इसने ललिता की इनर थाइज को टच करने की कोशिश की, तभी वो जंप करके अलग हट गई, वो रूम छोड़कर चली गई। फिर ये खुद को समझाने लगा कि उसने कुछ नोटिस नहीं किया होगा। उस शाम ललिता तो अपने फ्रेंड्स के साथ में मूवी देखने चली गई और इसकी माँ शार्लोट उसके साथ में ये डिनर करने लगा। और ये बोलता है कि जब मैं उसकी माँ के साथ अकेला था तो वो मौका देखकर मेरे साथ में फ्लर्ट करने लगी, लेकिन मैंने उसके इरादे पूरे नहीं होने दिए। वो बोली कि मैं सोच रही हूँ कि ललिता को तीन हफ्ते के लिए समर कैंप भेज दिया जाए। ये सुनकर मुझे बड़ा दुख हुआ। मैं दांत में दर्द का बहाना करके सोने चला गया। अगले दिन मुझे पता चला कि ललिता भी समर कैंप नहीं जाना चाहती थी, लेकिन उसकी माँ ज़बरदस्ती किए बैठी थी। मैंने भी सोचा कुछ दिनों के लिए क्यों ना मैं भी घर छोड़कर चला जाऊं, भेस बदल के ललिता के पीछे पीछे चला जाऊं उसके समर कैंप पर। लेकिन फिर मैंने इस आइडिया को डिसमिस कर दिया। आखिर ललिता जब समर कैंप जाने के लिए तैयार हो रही थी तो जाते जाते उसने मुझे आकर ऊपर आकर पैशनेटली किस किया। फिर उसकी माँ उसे ले गई कैंप क्यू में। इसके बाद मैं चुपचाप ललिता के रूम में भी गया, उसका सामान देखने लगा। उसके रूम में दो पोस्टर्स लगे हुए थे, जिसमें से एक प्ले राइट का पोस्टर था, एक फेमस प्ले राइट था क्लेयर क्विल्टी करके कोई नाम था, शायद Lolita इस प्ले राइट की फ़ैन होगी। ये सब मैं उसके रूम में देख ही रहा था, ताक झाँक कर ही रहा था, तभी उस घर की मेड, वो ब्लैक मेड जो थी, वो आई। मुझे एक लेटर दिया, ये एक लव लेटर था जिसे लिखा था Lolita की माँ ने, इस घर की मालकिन शैलोट ने। इस लेटर में उसने साफ साफ बोल दिया था कि मुझे तुमसे शादी करनी है, शादी करनी है तो करो, नहीं तो घर छोड़कर चले जाओ, और तुम्हें Lolita का फादर बनकर यहाँ पर रहना पड़ेगा, उसके फादर की तरह ही रिएक्ट करना पड़ेगा। ये लेटर पढ़कर मैं एक बार के लिए डर गया कि कहीं इसको पता तो नहीं चल गया। फिर काफ़ी देर तक सोचने के बाद मेरे दिमाग में एक आइडिया आया कि अगर मैं शैलोट से शादी कर लूँ तो Lolita का फादर बन जाऊँगा, फिर कितनी सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिलेगी, किसी को मुझ पर शक भी नहीं होगा। इसका प्लान ये था कि ये Lolita का फादर बन जाए और हर रोज़ Lolita को स्लीपिंग पिल्स देकर उसको मॉलेस्ट कर सके। तो इसने फैसला किया कि ये Lolita, Lolita की माँ से शादी करेगा। और फिर ये बोलता है कि इसके बाद मैंने उस औरत से शादी कर ली। शादी के बाद उसने घर के लिए नया फर्नीचर खरीदना शुरू कर दिया, अपने पड़ोसियों के साथ सोशल नहीं थी तो सोशल होना शुरू कर दिया। और उसके बाद मुझे उसका हस्बैंड बनकर रहते हुए तीन चार दिन जो हुए तो मुझे पता चल गया कि ये औरत दूसरों से कितना जलती है। इसका बस नहीं चलता, नहीं तो ये खुद की बेटी को तक ना छोड़े। इसके बाद मैं उसके साथ स्विमिंग करने गया एक लेक पर। वहाँ इसने मुझे बोला कि ये सोच रही कि Lolita जैसे ही कैंप से वापस आएगी उसे किसी बोर्डिंग स्कूल में ये भेज देगी ताकि मेरे साथ ये ज़्यादा टाइम गुजार सके। मुझे डर सा लगा, मैं सोचने लगा कि कैसी औरत है, इसको कैसे मनाऊं कि Lolita को बोर्डिंग स्कूल ना भेजे। मैं कार के पास गया, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि कहीं ये समझ ना जाए, अगर मैं इसको बोलूं कि Lolita को मत भेजो ये समझ ना जाए। फिर दिमाग में ख्याल आया एक बार के लिए कि इसी झील में जहां हम नहाने आए हैं इसी में ही इसको डुबाकर मार दूं, एकदम एक्सीडेंट की तरह लगेगा। लेकिन मैंने सोचा यहाँ पर और भी लोग नहा रहे हैं या एविडेंस का काम कर सकते हैं, तो मैं उसको वहाँ पर मार नहीं पाया। इसके बाद इसने क्या किया देखेंगे नेक्स्ट पार्ट में।